हेलो दोस्तो स्यान ट्रिक्समा आपका स्वागत है दोस्तो ये वीडियो आज बहुत खास होने वाली है और आपसे रिक्वेस्ट है अगर ये वीडियो आपने स्टार्ट कर दी है तो लास तक जुरूर देखे दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ IMO के दो अकाउंट एक मोबाईल के अंदर हम कैसे यूज़ करेंगे वो भी बिना किसी application के यानि के बिना 3rd application के दोस्तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाला हूँ IMO के दो अकाउंट के रिएट करने के लिए akin एक टिक होता है उसको बस ओन करना होता है और अटोमेटिकली दो IMO के अकाउंट आपके मोबाइल के अंदर आ जाएंगे दोस्तो दोस्तो पूरी जानकर ही मैं आपको बताने वाला हूँ उससे पहले छोटा सा इंट्रो दोस्तो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ मेरा टार्गेट रहता है तीन मिनिट के अंदर वीडियो कंप्लिट हो जाए और कंप्लिट इन्फोर्मेशन आपको मिल जाए तो दोस्तो बिनात किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अगर बात करूँ मैं IMO अकाउंट के तो आप स्क्रीन पे सामने सामने देख सकते हो दोस्तो अभी यहाँ पे एक एप्लिकेशन है एक IMO को अकाउंट है तो यहाँ पे आप देख सकते हो अभी मैं इसके दो अकाउंट बनने वाला हूँ वो भी एक सिंपल सी ट्रिक से दोस उसके बाद आपको यहाँ पर डूर लखना है यहाँ पर दी प्रेष करोगे और उसके बाद आपको यू प्रेश करना है तो यहाँ पर सामनेいただग ओडुल एपस इस पर आपको खिलिक हो करना है तो, चारल क्या हमें लग आक आपको पड़ेगा एक स्थाघान दोस्तों यहा तो यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हो IMO का जो application है वो यहाँ पर टिक कर देना है उसके सामने और यह automatically जन्नेट हो जाएगा home screen पर तो मैं अब आपको home screen पर लेके चलता हूँ इसको करता हूँ मैं यहाँ से minimize या फिर back करता हूँ दोस्तो दोस्तो इस screen पर आप साफ साफ देख सकते हो यहाँ पर दो account आ चुके है वो भी IMO को एक मैंने open करके यहाँ पर दिखाता हूँ यह मेरा यहाँ पर personal आइमो का account है उसके बाद मैं यहाँ करता हूँ इसको back जैसे मैं back करूँगा दूसरे भी मैं यहाँ पर open करके दिखा रहा ह आपको यहाँ पर IMO का दूसरे वाला account है वो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर अपना account number या फिर mobile number यहाँ पर डालने के बाद में यहाँ पर आपको यह verification आ जाएगा और तो इस तरह से आप दोस्तों यहाँ पर दो IMO का account एक साथ चला पाएंगे वो भी बिना application दोस्तों यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ अगर आपके mobile के अंदर dual apps का option नहीं आ रहा है तो आप third application का साहरा ले सकते हो दोस्तों तो दोस्तों यहाँ पर complete information मैंने आपको देती है तो चैनल को आप subscribe करिए like करिए और अगली वीडियो का wait करे जैह हिंद दोस्तों